News 18 India इस वक्त उस गांव में पहुंच गई, यानी kibbutz में पहुंच गई है, जहां सबसे ज्यादा आबादी गांव की आबादी के अनुपात में मारी गई या जिनका अपहरण हुआ, जिन्हें बंधक बनाया गया है। नीरोज, जो कि दक्षिणी Gaza की सीमा के नजदीक है, Israel का गांव kibbutz जिसे कहते हैं। और ये सबसे पहले तो करम आपको बाहर में जो आगजनी की गई है उसकी तस्वीरें करम दिखाएंगे। देखिए, लोहे की कुर्सी है, सिर्फ लोहा बचा है, बाकी सब कुछ जल चुका है। ये टेबल है घर का, बाहर का, ये जल चुका है। और यहां से पहले हम आपको बाहर की तस्वीरें करम आपको दिखाएंगे। करम बाहर की तस्वीरें दिखाए। जब हम यहाँ बाहर पहुंचे तो बाहर आगजनी, तोड़फोड़, सब कुछ जला हुआ, सब कुछ टूटा हुआ, तोड़ा भी गया और बाद में इस घर को जलाया भी गया। और एक ही परिवार के छह लोगों की हत्या की गई। कुल सौ से ज्यादा लोगों की यहां मौत हुई है। अस्सी लोगों को अगवा किया गया है बंधक के तौर पे। और ये बाहर की तस्वीर है। इस गांव में एक कहीं एक ही परिवार के छह लोगों की, कहीं तीन लोगों की इस तरह से मौतें हुई हैं। एक ही परिवार के कुछ लोगों को अगवा किया गया है। जिस घर में हम मौजूद हैं यहां भी मौतें हुई हैं और यहां अंदर प्रवेश करते हैं। 400 की आबादी वाले इस गांव में 180 लोगों की या तो मौत हो चुकी है या फिर उन्हें बंधक बनाया गया। देखिए, ये तोड़फोड़ यहां किया गया। जिस घर में तोड़फोड़ की गई है उसका मतलब यह है कि यहां से या लोग या तो लोग निकल के भागे या दूसरे कोने में छिपे। यहां जब आतंकवादियों को ऐसा लगा कि नहीं, यहां कुछ कोई नहीं है, तब ये तोड़फोड़ करके निकल जाते थे, या फिर उनको या उनको रेजिस्टेंस या उन्हें कोई जवाब मिलता है घर के लोगों से। कई लोगों ने आतंकवादियों को भी यहां मारा। ये देखते घर की सारे चीजें अस्त व्यस्त हैं। अंदर करम जाएंगे, अंदर हम चलते हैं। ये देखिए, ये बच्चे का कमरा है। यहाँ पे चीजें अस्त व्यस्त पड़ी हुई हैं। हम हर वो तस्वीर आप तक ला रहे हैं, News 18 India आप तक ला रहा है, जो हमें हर उस गांव की 24 दिन से ज्यादा हो चुके हैं, लेकिन अभी भी वो 7 अक्टूबर की निशानियां, कहानियां अभी खत्म नहीं हुई हैं। हमारे कैमरे के लिए, हमारे शब्दों के लिए शब्द कम पड़ जाएंगे इन बर्बरता को दिखाने में, नरसंहार को दिखाने में। इस घर को जलाया है और जलाते इसलिए हैं कि जब आप शेल्टर लेते, घर के अंदर हर जगह शेल्टर होता है, उस शेल्टर में जब आप पहुंचते हैं और जब आप उनके चंगुल से निकल जाते हैं तो वो घर में आग लगाते हैं ताकि धुएं से आपकी मौत हो जाए। किस बर्बरता को यहां दिखाया गया, ये देखिए। News 18 India आपको वो तस्वीर दिखा रही है। जगह जगह आर्मी के जवान तैनात है। कैमरा पर्सन करम वो तस्वीरें भी आपको दिखा रहे हैं। इस गांव यहां से महज Gaza कुछ मीटर की दूरी पे है और हर तरफ आर्मी के जवान करम दिखाइए तैनात है। ये देखिए, छोटी साइकिल जल गई है, बाहर का पूरा ये घर का इलाका जलाया गया है।
अंदर शायद भागे होंगे, कहीं शेल्टर लिया होगा और जलाकर लोगों को मार दिया गया, धुएं से मार दिया गया। हर तरफ आर्मी है, देख सकते। करम इधर आइए। News 18 India आपको हर वो तस्वीर दिखा रही है हर तरफ से Nir Oz की। 400 आबादी वाले गांव की लगभग आधी आबादी आतंकियों का शिकार हो गई, या तो मारे गए या उनके चंगुल में है। यहाँ इधर से हमला नहीं हुआ, फ्रंट से इस घर में हमला किया गया। वो तस्वीरें करम सिंह आपको दिखा रहे हैं। इन घरों के लोग भाग गए यहाँ, या तो उनकी पहुंच नहीं हो पाई, लेकिन पूरा गांव उजड़ गया, हर तरफ वीरानगी है। इधर दिखाते हैं, वहां दिखाया आपको, अब इधर देखिए। बहुत सुरक्षा में हमें गांव के अंदर लाया गया है, बहुत खतरनाक डेंजर एरिया है। करम आपको यहां तस्वीरें दिखा रही है। इस घर को देखिए कैसे जलाया गया है, देखिए देखिए देखिए, धमाके की आवाज भी आ रही है लगातार। ये देखिए घर कैसे जले हैं ये। तो इस तरह से गांव, इस गांव में बर्बरता आतंकियों ने की है, नरसंहार किया है। और क्या आलम रहा होगा उस दिन। कई कहानियां यहाँ के सामने आई हैं, कई लोगों ने अपनी आप बीती सुनाई है। गांव में अभी कोई लोग नहीं है, सारे लोग शिफ्ट कर गए हैं दक्षिण Israel की तरफ से तरफ, लेकिन गांव में हम लोग पहुंचे और यहां से आपको तस्वीरें, वो कहानियां बता रहे हैं जो 7 अक्टूबर को 7-8 घंटे तक मैसेकर हुआ था। कैमरा पर्सन करम सिंह के साथ नीरज कुमार, News 18 India.